सोड़ा राजकिविद्हे दें। की सोड़ा राजकी विधी महवविध्य एले हैं उन है अगर आपको LLB first year में या फिर PG DLL में admission लेना है तो आपको active होना पड़ेगा आपको जो है अपने नजदी की law college के touch में रहना होगा यह government law colleges जो है रालस्थान के सोडा उनमें admission लेने का वीडियो है और यह वीडियो पार्ट टू है इससे पहले एक भाग बनाया जा चुका है एक पार्ट वीडियो बनाया जा चुका है उसका लिंक निचे description में आपको मिल जाएगा उसमें detail में बताया गया है कि आपको कैसे website से website से जो detail से वो देखनी है और अपना form apply करना है इसके अंदर हम form कैसे भरना है उसके बारे में सब्सक्राइब की राजके विदी माविद्याले से ले सकते हैं अब सभी का स्किल्ड यूद गुरुकुल के इस एपिसोड में स्वागत है और साथ में यूट्यूब चैनल भी आपका इस एपिसोड में स्वागत करता है यह राजके विदी माविद्याले सोडा गवर्मेंट लॉकॉलेजे राजस्थान में एडमिशन लेने का पार्ट टू वीडियो है इससे पहले जो वीडियो इसका लिंक डिस्रिप्चिन में है आईए देखते हैं आपको फॉर्म कैसे बढ़ना है तो यह पीडिएफ है आपको यह फॉर्म ले लेना है यह ब जिसमें प्रवेश चाहा गया है यह फिर आप पीजी डियल लिख सकते हैं चौथा विशय यदी लागू हो तो आपको जो भी विशय लागू होता है विधीव अगयरा वो लिख सकते हैं पाच्वा इस्थानांत्रन स्वयम पाठी अभेरती के लिए इसनाश तक कक्षा एक अब आपको यहां पाच्वे पॉइंट के अंदर आपका जो वेकल पिक विशय रहा है वो भर देना है इसनातक में फॉर अग्जेंपल आप इसमें हम कला की बात यहां पर आपको एक बार एक खाली छोड़ देना है या फिर आपको नजदी की लोग कॉलेज में जाकी पू उपका देना है उसके बाद लिंग में आप पुरुष इस्त्रिय अन्य थर्ड जेंडर है वो लिखेंगे नाइंत पे आपको धर्म लिखना है दस पर आपको पिता का नाम ग्यारा पे माता का नाम बारा में आपको क्या आप राजस्थान के मूहल निवासी है हां नहीं पे प्रइनि उसके बाद आपको एसी कैटेगरी एस्टी कैटेगरी ओबीसी में आप जिस भी जाती में आते हैं वह लिग देंगे उसके बाद अन्य औरर आख्षर या बोनस जो प्राप्ट करना चाहते हूं अगर आपको वह बोनस लेना है तो उसका सरेटिफिकिट आपको लग जो है तो इसको अपनी डिटेल बेसिक देनी होगी उसके बाद बर में आपको कश्मीरी है क्या आप असमराज्य के निवासी हैं हां नहीं क्या आप कॉलेज्य चिक्षा में सेवरत या सेवा निवरित मृत राज्य करमचारी के पुत्र पुत्री हैं अगर आपके अगर आप फॉर्म भरने वाले के अभिवावत जिसमें माता-पिता हो वह हो गई है मृत्री कुरोदा में तो आपको हा नहीं लिखना है है यहां नहीं चाते हैं हा नहीं वहां जिसकी पार्किंग चाहते हैं अपना पार्किंग नंबर लिखेंगे अगर आप वोटर आईडी में आपका नाम है तो उसके बाद आपको आधार नंबर यदि है तो आधार नंबर भी लिख दीजएगा, नहीं है तो छोड़ सकते हैं, जनाधार नंबर अगर आपके पास है तो लिख दीजएगा, नंबर नहीं है तो मत लिखिएगा, छोड़ दीजएगा, उसके बाद डेट लिखनी है, अपने पूरे सिग परिक्षा का परिनाम इसमें आपको बीकॉम किया था बीए किया था बीस्टी किया था वह लिखना है उसके बाद आपको आपका 10th का डिटेल यहां लिखना है 70 उसके बाद 10th की बोर्ड सीबी एसी या आरबी एसी उसके बाद आपको आप रेगुलर हो प्राइवेट इस्टुडेंट हो या पूर विछातर हो लिखना है वेकल पिक विसे में आप लिख दीजेगा बोर्ड सब्जेक्ट रापतांक आप लिख दीजेगा आपके जितने नंबर टेंट में आये थे जितने में से आपको नंबर आये थे प्रतीशत भर दीजिएगा उसके बाद सीनिर सेकंडरी की डिटेल लिखनी है सत्र लिखना है बूर्ड का नाम लिखना है और वही डिटेल भरनी उसके बाद आपको आपकी ग्रेजुशन लिखनी है आपका युनिवरसिटी का नाम सत् स्ट्वेंट भी एडमिशन ले सकते हैं और पूर्व शात्र भी एडमिशन ले सकते हैं यह पॉइंट नमबर 30 जो है आई थिंग आपके काम का नहीं है पॉइंट नमबर 31 बहुत जरूरी है इसके अंदर आपको जो जो पर दोक्युमेंट आप लगा रहे हैं उनके सामने टिक लगाना है पहले नमबर पर 10 के माँस से टिक कर दीजिएगा तो आपको फिर मूल को और इजनल लगानी है और चरितर प्रमायन पत्र है वो भी आपको और इजनल लगाना है इसके बारे में आप डिटेल किंदर अपनी नजदी की राज की विदिमा विद्याले में पूछ सकते हैं कि आपको और इजनल लगाना है या फिर क्या एक्जाम पास किया है ग्रेजुएशन का उसमें सभी क्लासिस की फर्स्ट यर, सेकेंड यर, थर्ड यर की सेल्फ अटेश्टेड फोटोपी लगानी है छटे नमब में भी आपको हाना लिखना है, बीपियल प्रमाइन पत्र है, टिक करना है, आया प्रमाइन पत्र अगर आपके पास है तो ठीक है नहीं है तो को जरुत नहीं है उसके बाद आपको एक 11 नमबर छोड़ देना है, 12 नमबर अगर आप आते हो उस काटेगरी से तो वो लिख द साइदा मिल जाएदा तो आप NSS का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, NCC का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, Scout Guide का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, Rover Ranger का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, Sports का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, SASH Actionic योगता का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, मानवाद ही तो उसका सरेटी लगा सकते है तो रहे और 6 अपको जितने अपने डोक्यमेंट लिखनी है no इस के लिखना की आपको इहां पर मैं दोक्राइन हो आप नाम रिखना और लिखने के बाद में आपको इहां पर date नीचे इस्थान लिखके sign कर देने हैं उसके बाद में आपके माता-पिता जो हैं या फिर जो सुन्रक्षक हैं वह भी गोश्णा करेंगे कि यहां पर मैं आपके माता-पिता या अबिवावक का नाम जो की फिर candidate का नाम आएगा का माता पिता सनक्षक हूँ, उसके बाद में मेरी वार्षी काय रूपे इतनी है, प्रतिवर्ष के हिसाब से महीने का नहीं लिखना, एन्वल लिखनी है, उसके बाद दिनान किस्थान करके आपके माता पिता या सनक्षक जो हैं सिकनेचर करेंगे, उनक के अंदर ये चार पॉइंट दिये हुए हैं, इनमें आपको प्रात्मिक्ता देनी है, वरियता देनी है, फर एक्जामपल आपकी कॉलेज में अगर आप NCC है, लॉग कॉलेज में तो अगर आप NCC लेना चाहते हैं, तो पॉइंट नंबर प्रात्मिक्ता क्रम एक लिख दे लेना चाहते हैं तो चार लिख दे आपको जो भी इन सब में ज्यादा पसंदे हैं उनको आप प्रात्मिक्ता के अकॉडिंग 1,2,3,4 रैंक दे सकते हैं और इसके बाद आप ये 34 नमबर को भरना जरूरी है पॉइंट नमबर 35 क्या आप महां विद्याले में रोजगार परक कॉशल दक्षता पाठिक्रम में प्रिवेश के इच्छुक हैं हान नहीं लिखना है आपको दोनों में से अगर आपको कोई स्किल डवलेप्मेंट कोर्स जो कि आपके कॉलेज में फ्री ओफ कोर्ष्ट करवा ज्यानसुजा कारिक्रम के तहट पृतिगी पृतियोगी प्रिक्षाओं के लिए मुफ्त ओंलाइन कोचिंग लेना चाहते है तो हाल नहीं में से टिक कर दे अगर आप चाहें तो coaching पर भी टिक कर सकते हैं जैसे यहां पर कुछ coaching की होती है ऐसा ये इल डीक होती है टीचर ग्रेड सेकेंट स्रेंड की होती है अर्जमितम लिए ससिसी भेंक के इसका पाल्य आपको फार्ट के देदेंगी ध्यान रखिएगा कार्ट के आपको देदेंगे ऑफ लाइन फ़र्म जमाक करवाना है फुच जाके जमाक करवांगे डिटेल्ड वीडियो जो है वह पार्ट बश्रू नमर्ब छोड़ देना है उसके बाद प्रवेच के संबंद में मैरिट गरना वे अनुशंचा यहाँ पर आप पहले नंबर पर अभ्यरति का नाम पिता का नाम लिख दे और दूसरे नंबर पर महाविद्याले जिसमें प्रिवेश चाय गाय वो लिख दे तीसरे नंबर पर अगर आप एलेवी फस्टियर में एडिवेशन ले र बढ़ सकते हैं तो आप यह वीडियो यहाँ तक देख चुके हैं और आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा यह वीडियो आप अपने मित्रों के साथ और फ्रैंड्स के साथ शेर कर सकते हैं जो इन सरकारिया राज की विधी माविद्याले में एड्मिशन लेना चाहते हैं ध्यान रखिए गए कोमन फॉर्म है इस फॉर्म को आप डाउंलोड करके किसी भी रास्तन के सरकरी विधि माविद्याले में जमा करवा सकते हैं फॉर्म भईने काम्स क्राइटेरिया जान चुके हैं और इसका पार्ट बन दूर देखिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आप सभी SYGNS को बहुत बहुत शुब कामने मिलतें नेक्स्ट किस इंफर्मेटिव वीडियो में धन्यवाद